प्रेंड्स मेरे चैनल में आपको बहुत बहुत सवागत है अगर आप ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को प्रेस कर दें ताकि मैं जो भी नए वीडियो बनाओ उसकी नोटिफिकेशन आपको लगाता स्विच होता है। फ्रेंड्स ये MCB टाइप का DP स्विच है फ्रेंड्स इसमें दो पॉल है तो ये 63MP का 24V आप लिए 415V है फ्रेंड्स को आप 240V पे इस्थमाल कर सकते है लेकिन इसकी करेंट capacity है यह 63 ampere है इससे load आपका 63 ampere से कम ही होना चाहिए जाधा नहीं होना चाहिए तो फ्रेंट से 63 ampere से जब जाधा होगा या कोई short circuit होगा तो यह DP switch टिप कर जाएगा तो फ्रेंट से इसमें connection की ज़ए कैसे करेंगे तो फ्रेंट से यह देखी यहाँ पर यहाँ पर यह load है फ्रेंट से इधर इधर load लिखा हुआ है इधर line लिखा हुआ है तो फ्रेंट से आप अपनी mcv double dp switch में देख लिजेगा जिधर load है उदर load connect करना है जिधर line है उदर line connect करना है जो आपके meter से जो दो तायर आएंगे वो यहाँ पर connect होंगे यहाँ पर फ्रेंट से लिखा हुआ है दो नमबर चार नमबर और यहां output नमबर गए ठीन लेकिन जो current capacity है यह 63 amp है यह 40 amp औ 32 amp में भी आता है तो जितना आपका घर का लोड हो उस दिज़ा आप से connect कर लिजेगा तो friends जब इसको on करेंगे तो side on होता है तो friends जब on करेंगे तो यह supply यहाँ से यहाँ पर आजाएगी और यहाँ वाली supply यहाँ पर आजाएगी और जब अगर कोई problem हो कोई fault आएगा यह टिप कर जाएगा तो आप इसको on कर लेंगे यह double pole switch इसलिए है क्योंकि इसमें दो pole है यहाँ पर यह फेज हो गया यहाँ पर न वाइड कर सकते हैं